हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं बना रही हूँ ब्रेकफास्ट में बर्गर और उसी की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। देखिए, ऑलमोस्ट बाहर जाकर ही हम बर्गर खाते हैं, बट आज मैं घर पर बर्गर बना रही हूँ और उसी की रेसिपी आप सभी के साथ आज शेयर करूँगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो अभी मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैंने बर्गर बनाने के लिए क्या-क्या सामान लिया। तो यहाँ पर देखिए, मैंने दो टमाटर लिए हैं, दो प्याज ली हैं, थोड़ा सा पनीर लिया है, ये मेयोनीज़ ली है और ये मैंने दो बर्गर वाले बन लिए हैं। यहाँ पर मीठी चटनी, हरी चटनी, आलू लिए हैं उबले हुए और एक लिया है खीरा। तो ये सारा सामान मैंने बर्गर बनाने के लिए लिया है। तो सबसे पहले मैंने सारी सब्जियों को अपनी अच्छे से धोकर इन्हें छील लिया है और अब इसके स्लाइस काट लूँगी इस तरीके से। ये देखिए, यहाँ पर मैंने खीरे के स्लाइस तैयार कर लिए हैं, ये टमाटर के स्लाइस और अब ये कर लिए मैंने प्याज के स्लाइस तैयार। तो यहाँ पर ये सब्जी बिल्कुल फ्रेश और ताज़ी है और काट कर मैंने इसको तैयार कर लिया है बर्गर में भरने के लिए। तो यहाँ पर मैंने पनीर को छोटे-छोटे पीस में काट लिया है, बिल्कुल बारीक बारीक पत्ता गोभी काट ली है। अब मैं आलू को मैश कर लूँगी अच्छे से और आलू की टिक्की बनाने के लिए इसका एक पेस्ट तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पर आलू मैंने अच्छे से फोड़ लिए हैं। अब इसमें डाल दूँगी मैं थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ी सी डाल दूँगी हींग। यहाँ पर हम इसमें ज़्यादा मसाले यूज़ नहीं करेंगे, सिर्फ यही तीन चीज़ें डालकर और थोड़ा सा डाल देंगे इसमें अरारोट। तो यहाँ पर मैंने तीन आलू में दो से ढाई चम्मच अरारोट डाल दूँगी। अगर अरारोट आपके पास नहीं है तो आप चावल का आटा या फिर सूजी जो भी अवेलेबल हो यूज यूज कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स करके इसका पेस्ट तैयार करेंगे और दोनों हाथों की हेल्प से हम टिक्की तैयार कर लेंगे। अब ये देखिए, यहाँ पर मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है और इसका एक पेस्ट तैयार कर लिया है। तो अब दोनों हाथों पर चिकनाई लगाकर मैंने टिक्की तैयार कर ली। तो यहाँ पर मेरी पांच टिक्की तैयार हुई हैं। अब टिक्की को हम डीप फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो तवे पर भी फ्राई कर सकते हैं, बट डीप फ्राई करने में वो ज़्यादा क्रिस्पी हो जाती है और फटाफट से तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने चिकनाई चढ़ा ली है। चिकनाई में मैंने सरसों का तेल चढ़ाया है, उसे अच्छे से गर्म कर लिया है और उसके बाद इसमें दो दो करके अपनी टिक्कियाँ मैं सेक लूँगी। तो यहाँ पर हमको टिक्की को इस तरीके से दोनों तरफ से पलटते हुए गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है। अभी देखिए, टिक्की हमारी गोल्डन हो गई है। तो इन टिक्कियों को हम प्लेट में निकाल लेंगे।
ये देखिए कितनी अच्छी क्रिस्पी हमारी टिक्की तैयार हो गई है। तो ये हमारी टिक्कियाँ तैयार हैं बर्गर के बीच में भरने के लिए। तो चलिए बनाते हैं बर्गर। तो बर्गर बनाने के लिए मैंने सबसे पहले बंद को इस तरीके से बीच से दो पीस में कट कर लिया है। तवा ले लिया है, ये नॉन स्टिक तवा लिया है मैंने यहाँ पर, आप चाहें तो लोहे वाला तवा भी यूज कर सकते हैं। तवे पर मैंने थोड़ा सा घी लगा दिया है और इस तरीके से जिस साइड साइड से हमने काटा था उस साइड से हम बंद को सेक लेंगे। उसके बाद जो नीचे वाला पार्ट है उस पर सबसे पहले लगा देंगे ग्रीन चटनी। उसके बाद टिक्की को हल्का सा मैश करके रख देंगे बंद के ऊपर। अब इस पर डाल देंगे हम पत्ता गोभी कटी हुई। उसके बाद एक एक करके तीनों चीज़ों के स्लाइस रख देंगे। अगर आपको ज़्यादा स्लाइस पसंद है तो आप दो दो स्लाइस भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक टमाटर, एक प्याज और एक खीरे का स्लाइस रख रही हूँ। इसके बाद कटा हुआ पनीर रख देंगे। आप चाहें तो पनीर को स्लाइस में काट कर भी रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने बिल्कुल बारीक बारीक टुकड़ों में काटा है पनीर को। अब इसके ऊपर से डाल दिया मैंने मेयोनीज़। आपको जितनी मेयोनीज़ पसंद है आप उस तरीके से डाल सकते हैं। जो ऊपर वाला बंद है हम इस पर लगा देंगे मीठी चटनी और इस तरीके से रख देंगे। तो ये हमारा बर्गर तैयार है सर्व करने के लिए। आप सभी भी ट्राई कीजिए burger ki Recipie घर पर। तो आप सभी को मेरी आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। Thank you so much.